हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं class 8 maths 2Pi classes। बच्चों इस चैनल पे क्लास 8 का मैथमेटिक्स का बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा। Square and square roots में Exercise6.3 में बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10 की तरफ। बट इसके पहले एक इन्फॉर्मेशन, अगर आपको इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हैं या किसी भी चैप्टर के कॉन्सेप्ट अगर आपको नहीं क्लियर हैं, चीजें नहीं समझ में आ रही हैं, तो बच्चों आप एक काम कर सकते हो, आप हमारे चैनल पर नीचे क्लिक करिए और चैनल को विजिट करिए। चैनल में बच्चों आपको प्लेलिस्ट हर एक चैप्टर की मिल जाएगी। हर एक चैप्टर की प्लेलिस्ट को मैंने बहुत ही मतलब हर एक चैप्टर को बहुत डिटेल में पढ़ाया है और सारे चैप्टर्स की प्लेलिस्ट बना के रखी है। पार्ट वन से आप वीडियोस को यहाँ पर देख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ठीक है स्टूडेंट्स, और एक चीज और, आ, कोई भी क्लास स्टार्ट करने से पहले किसी भी चैप्टर के आप उसका इंट्रोडक्शन वीडियो जरूर देख लें, ठीक है ना, वो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। पहले के वीडियोस देखोगे तो एक्सरसाइज आपको देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर भी आइए हम आपको डिस्कस करते हैं इन दोनों क्वेश्चंस को। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 9 में क्या कह रहा है, find the smallest number that is divisible by each of the number 4 9 10। और इसी तरीके से find the smallest number that is divisible by each of the number 8 15 and 20। ऐसे क्वेश्चंस में क्या करते हैं कि जब भी वो बोलता है कि find the smallest square number या smallest perfect square number that is divisible by, आपको कुछ नंबर दे देगा, 3 नंबर दे देगा या 4 नंबर आगे दे देगा, ठीक है ना, 1 2 3 1 2 3 नंबर दिए, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं बच्चों, आ, हम एलसीएम निकालते हैं। ये दिए गए नंबर जो होते हैं इनका हम एलसीएम निकालते हैं। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूं, वैसे तो मैं आपको बता चुका हूं पहले भी। सुनिए, एलसीएम का मतलब होता है बच्चों लीस्ट कॉमन मल्टीपल। ये क्या बात हो गई सर? देखिए बच्चों, least common common multiple, okay. Least common multiple का क्या मतलब होता है? लीस्ट का मतलब होता है छोटे से छोटा, कॉमन का मतलब सबका, मल्टीपल मतलब की टेबल में आता हो। मतलब समझो छोटे से छोटा नंबर जो सबकी टेबल में आता हो। पहले हम क्वेश्चन नंबर 9 ले रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना। सो क्वेश्चन नंबर 9 में बच्चों आप देखोगे तो आपको नंबर्स क्या दिए हुए हैं, आपको नंबर दिए हुए हैं 4, ठीक है, 9 और 10। अब आप खुद सोचो हम क्या कर रहे हैं, हम 1 से काउंटिंग स्टार्ट कर रहे हैं। एलसीएम निकालने का मतलब क्या होता है वो समझिए। एलसीएम निकालने का मतलब होता है कि 1 से काउंटिंग स्टार्ट करो, 1 2 3 4 5 6 7। मैं मीनिंग बता रहा हूं आपको एलसीएम का। बहुत सारे बच्चों को एलसीएम का मतलब नहीं पता होता है। एलसीएम का मतलब होता है कि अगर 1 से काउंटिंग स्टार्ट करी जाए तो आपको वो सबसे पहला छोटे से छोटा नंबर कौन सा मिलेगा जो इसकी भी टेबल में आता हो, इसकी भी, इसकी भी, मतलब ये तीनों ही उसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। ओके, तो ये एलसीएम निकालने का मतलब होता है। बट ये हिट एंड ट्रायल मेथड से नहीं आता है। एलसीएम निकालने का एक प्रोसेस होता है जो कि आपको पता है। तो आप इन तीनों का एलसीएम निकाल लीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल कि भाई मैंने 18 ले लिया, फॉर एग्जांपल मैंने ऐसे रैंडमली 18 ले लिया, ठीक है ना। तो 18 जो है वो 4 से तो डिविजिबल है, यानी कि 18, sorry I am very sorry, 18 9 से तो डिविजिबल है, यानी कि 9 की टेबल में तो आता है, मतलब 18 जो है 9 का तो मल्टीपल है, लेकिन 18 जो है 4 का मल्टीपल नहीं है। और इसी तरीके से 18 जो है आपका 10 का मल्टीपल नहीं है, करेक्ट भाई। 18 4, 4 की टेबल में 18 थोड़ी ना आता है, यानी कि 4 18 को डिवाइड नहीं कर पाएगा, ठीक है। 10 की टेबल में 18 नहीं आता है, यानी कि 18 को 10 नहीं डिवाइड कर पाएगा, सही है। तो एक तरीका होता है एलसीएम निकालने का जो कि आपको आता है। तो चलिए हम एक काम करते हैं, सबसे पहले हम इन तीनों नंबर का एलसीएम निकाल लेते हैं। सुन लो, एलसीएम निकाल के क्या फायदा होगा? एलसीएम निकाल के ये फायदा होगा कि वो छोटे से छोटा नंबर आ जाएगा जो इन तीनों का क्या है, मल्टीपल है, मतलब इन तीनों की टेबल में आता है, ठीक है, बहुत बढ़िया।
उसके बाद हम चेक करेंगे कि जो नंबर हमारा आ रहा है जो कि इन तीनों का क्या है, मल्टीपल है, ठीक, वो परफेक्ट Square है कि नहीं है। अगर नहीं होगा तो हम उसको बना लेंगे, ठीक। तो प्रोसेस देखिए, इस तरीके के क्वेश्चन में प्रोसेस क्या होता है समझो बच्चों। इस तरीके के क्वेश्चन में प्रोसेस जो होता है वो ये होता है कि आप क्या करोगे, सबसे पहले इन तीनों नंबर का क्या निकाल लोगे, एलसीएम निकाल लोगे। यस सर, ठीक। एलसीएम निकालने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा कुछ ना कुछ, ठीक, इसको हम फिल कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब चेक करोगे कि ये एलसीएम आपका परफेक्ट Square है कि नहीं है। क्या चेक करोगे, चेक फॉर, मैं लिख दे रहा हूं C H E C K, check, check for perfect square, ठीक है, चेक फॉर परफेक्ट Square. अगर इनका एलसीएम परफेक्ट Square है तब तो सही है, और नहीं है तो बना लो। अगर if not then make it, if not then make it, make it, तो उसको perfect square, make it perfect square. Okay, चलिए अब इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं। सबसे पहले इन तीनों नंबर का एलसीएम निकाल लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए फोर, नाइन और टेन का एलसीएम निकाल लीजिए। चलिए सबसे पहले टू से डिविजल होगा, टू टू ज़ा फोर, ओके, नाइन ऐसे ही रहेगा, टू फाइव ज़ा होता आपका टेन, ठीक है स्टूडेंट्स, टू वन ज़ा टू, नाइन आपका ऐसे ही रहेगा, फाइव आपका ऐसे ही रहेगा, ठीक। अब थ्री से जाएगा तो वन ऐसे ही रहेगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, फाइव आपका ऐसे ही रहेगा। अब थ्री से जाएगा बच्चों, वन ऐसे ही रहेगा, थ्री वन ज़ा थ्री होता है, फाइव आपका ऐसे ही रहेगा, ठीक। अब फाइव से ले जाएंगे, वन ऐसे ही रहेगा, वन ऐसे ही रहेगा, फाइव वन ज़ा फाइव होता है। अब वन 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 आ जाएगा तो छोड़ देंगे, ठीक। तो एलसीएम तो आप लोग भी निकाल लेते हो बच्चों, ठीक है। सो एलसीएम आ गया इन तीनों नंबर का कितना, two into two, three into three and five. Okay, so two into two into three into three, two into two into three into three into five. ध्यान दें students, two two three three five, two two three three five, ठीक। चलिए मल्टीप्लाई करिए, टू टू ज़ा होता है बच्चों फोर, फिर थ्री थ्री ज़ा होता है नाइन, यानी कि फोर इंटू नाइन और फाइव को एज इट इज हम कॉपी कर लेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। नाउ फोर नाइन ज़ा होता है कितना, थर्टी सिक्स इंटू में हो गया फाइव। अब थर्टी सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे बच्चों, कर सकते हो आप। देखो फाइव सिक्स ज़ा कितना होता है, थर्टी का जीरो और थ्री जाएगा यहाँ, फाइव थ्री ज़ा fifteen plus three eighteen, one hundred eighty आ गया। आप भी मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, यानी कि इन तीनों का एलसीएम कितना आ गया बच्चों, वन एट्टी, ठीक। तो मैंने आपको क्या बोला था कि जो भी एलसीएम आएगा यहाँ फिल कर देना, चलो फिल कर देते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आ गया एलसीएम कितना, वन हंड्रेड एट्टी। अब हमें चेक करना है कि ये जो एलसीएम है, ठीक है, वैसे तो अब देखो एलसीएम का मतलब क्या है, एलसीएम का मतलब है ये जो वन एट्टी है ना, ये फोर से भी डिविजिबल है, नाइन से भी और टेन से भी, यानी कि वन एट्टी फोर की टेबल में भी कहीं ना कहीं आता होगा, <clears throat> नाइन की टेबल में भी आता होगा, ठीक, और टेन की टेबल में भी आता होगा। अब कुछ बच्चे सोच रहे हैं कहाँ आता है, टेन टेन तो हंड्रेड होता है, हंड्रेड से ज़्यादा, अरे भाई टेन इलेवन ज़ा वन हंड्रेड टेन, आगे भी तो टेबल चलेगी ना, टेन ट्वेल्व ज़ा टेन, टेन थर्टीन ज़ा, इस तरीके से, ठीक है ना। तो इस तरीके से इन तीनों का मल्टीपल ये रहा, लेकिन ये परफेक्ट Square नहीं है। कैसे पता चला सर? सर ऐसे पता चला क्योंकि अगर आप ध्यान से चेक करोगे बच्चों, सो वन एट्टी के अगर आप प्राइम फैक्टर करोगे, ये लीजिए जो कि आपके सामने पहले ही किए हुए हैं, two into two, three into three and five. Okay, so two into two, Three into three and five. Okay students, तो ध्यान से चेक करो बच्चों, टू इंटू टू का पेयर बन गया, थ्री इंटू थ्री का पेयर बन गया, लेकिन परफेक्ट Square नंबर होने के लिए वन एट्टी को परफेक्ट Square नंबर होने के लिए बच्चों फाइव प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक, फाइव क्या कर रहा है, प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके सो अब हम क्या करेंगे, <clears throat> देखो अब हम क्या करेंगे, ये जो फाइव है ये पेयर नहीं बना रहा है, तो फाइव का पेयर बनाना पड़ेगा, यानी कि हमें क्या करना है, वन एट्टी को हमें क्या बनाना है, परफेक्ट Square नंबर बनाना है। अब वन एट्टी को परफेक्ट Square बना लो, बनाने के दो तरीके हैं, सुनो ध्यान से, बनाने के दो तरीके हैं। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि फाइव से इधर लाके डिवाइड लगा दें, जैसे पहले सिखाया था, कर सकते हो, लेकिन पता है अगर आप अगर आप वन एट्टी को फाइव से डिवाइड लगा दोगे, सुन लो ध्यान से, अगर वन एट्टी को आपने फाइव से डिवाइड लगा दिया, ठीक है, मैं आपको करके दिखाता हूँ, समझ लो, डिवाइड नहीं लगाना इसमें, क्या करना है, मल्टीप्लाई वाले प्रोसेस से करना है। क्यों, अभी बताता हूँ, पहले समझ लो, अगर आप डिवाइड लगा दोगे, ये देखो बच्चों, फाइव थ्री का कितना होता है, फिफ्टीन, ठीक, तो एट माइनस फाइव क्या होता है, थ्री, और जीरो यहाँ आ जाएगा, फाइव सिक्स का कितना होता है, थर्टी। अब सुनो, अगर आप डिवाइड लगा लोगे तो थर्टी सिक्स आ जाएगा, थर्टी सिक्स परफेक्ट Square है, yes sir, thirty six perfect square है, यस सर, मना नहीं कर रहा हूं, तो नंबर तो आपके पास परफेक्ट Square नंबर बन जाएगा, ठीक है ना भाई, थर्टी सिक्स परफेक्ट Square होता है, सिक्स का Square होता है, ठीक, तो परफेक्ट Square नंबर तो आ जाएगा बच्चों, लेकिन ये फोर, नाइन और टेन का मल्टीपल थोड़ी ना है, ये फोर की टेबल में तो आता है, नाइन की टेबल में भी आता है थर्टी सिक्स। भाई उसने हमको ये बोला था find the smallest perfect square that is divisible by each of the following number, ठीक है ना, तो थर्टी सिक्स फोर की टेबल में आता है, यस सर, नाइन की आता है, बट टेन की टेबल में तो नहीं आता है। तो कहने का ये मतलब है, जब भी आपको ऐसे क्वेश्चन क्वेश्चन आए कि Square नंबर बनाओ छोटे से छोटा जो कि इन तीनों नंबर से डिविजिबल है, तो हम क्या करते हैं, जिसकी पेयरिंग नहीं हो रही है बच्चों, ध्यान से चेक करिएगा, जिसका पेयर नहीं बन रहा है उसी नंबर से हम बोथ साइड मल्टीप्लाई करके तब सवाल को करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलो यहां से इस इक्वेशन को कॉपी कर लिया, जैसे पहले बताया था मैंने, है ना, अगर आपने इस चैनल को फॉलो किया होगा तो आपको पता होगा। ये देखिए बच्चों, यहां से देखिए क्या करेंगे, यस क्या करेंगे, इस इक्वेशन में हम क्या करेंगे, फाइव का पेयर नहीं बन रहा है तो फाइव से हम राइट हैंड साइड मल्टीप्लाई करेंगे और इसी तरीके से फाइव से हम लेफ्ट हैंड साइड मल्टीप्लाई करेंगे। इससे क्या फायदा है, फाइव और फाइव का पेयर बन जाएगा। और देखो यहाँ एटीन फाइव का कितना होता है, नाइनटी, भाई एटीन फाइव का नाइनटी, और ये वाला जीरो यहाँ कॉपी कर लेंगे, ठीक, इज इक्वल्स टू में कितना आ गया, टू इंटू टू, टू का पेयर बन चुका, इंटू में थ्री इंटू थ्री, थ्री का पेयर बन चुका, इंटू में स्टूडेंट्स, <clears throat> हम्म, मैं चेक कर रहा हूँ कि रिकॉर्डिंग ऑन है कि नहीं, कभी कभी मिस हो जाती, फाइव इंटू फाइव, ओके, ये देखिए तो सबके पेयर बन रहे हैं, यानी कि कहने का मतलब है, चलो वीडियो पॉज करके इतना नोट कर लीजिए बच्चों, पहले वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए बच्चों, कर लिया। चलो अब यहाँ पे देखिए, सो स्टूडेंट्स जैसे ही आप क्या करोगे 900 पे Square रूट लगाओगे, ये देखिए इस तरीके से, जैसे ही आप 900 पे Square रूट लगाओगे, यानी कि बात समझो, वो छोटे से छोटा नंबर कौन है, 900 है, वो छोटे से छोटा नंबर 900 है जो कि एक परफेक्ट Square नंबर है, और इन तीनों का क्या है, मल्टीपल है। तो उसने हमको क्या बोला था, find the smallest square number. तो आंसर तो आ चुका है हमारा, आंसर क्या है, 900 है, क्योंकि एक परफेक्ट Square नंबर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, उसने बोला था find the smallest square number. So हम लिखेंगे, हम लिखेंगे 900। फाइंड की जगह हम क्या कर देंगे, हम कर देंगे 900 इज द, 900 ये आंसर है, 900 is the smallest number that is divisible by each of the number 4, 9 and 36। तो आंसर तो आ चुका है। मैं आपको बस यहाँ पर ये दिखा रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पर ये दिखा रहा हूँ कि सर देख लीजिए ये जो 900 है परफेक्ट Square नंबर है। यस सर है। देखिए जैसे ही Square रूट लोगे इसका 2 इंटू टू पेयर में एक बार लिखेंगे, ठीक, 3 इंटू थ्री पेयर में एक बार लिखेंगे, ठीक, 5 इंटू फाइव पेयर में है एक बार लिखेंगे, टू थ्री जा सिक्स फाइव जा थर्टी, ये लीजिए। तो 900 का Square रूट कितना होता है, 30, यानी कि 900 का Square रूट क्या आ रहा है, एक नेचुरल नंबर आ रहा है, एक होल नंबर आ रहा है, इसलिए ये क्या है, ये क्या है, परफेक्ट Square नंबर है। ओके स्टूडेंट्स, तो इसको आप लोग नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। ओके, नोट कर लीजिए वीडियो पॉज करके। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं question number 10। Okay, so solution, question number 10 का सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। Solution नंबर 10 कह रहा है find the smallest square number that is divisible by each of the following number. ठीक है स्टूडेंट्स, तो जब भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो उसका प्रोसेस होता है। अभी मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 9 में बताया था, सबसे पहले क्या करना है कि तीनों नंबर का आपको एलसीएम निकाल लेना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टेप नंबर 1 करते हैं। स्टेप नंबर 1 में हम तीनों का एलसीएम निकाल लेते हैं। ठीक, जो भी नंबर दिए हुए हैं आपको उसका हम एलसीएम निकाल लेंगे, क्योंकि उसने हमसे बोला कि फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर, यानी कि वो छोटे से छोटा स्मॉलेस्ट Square नंबर निकालना है जो कि इन तीनों से डिवाइड हो जाए। तो हमने क्या किया, हम पहले एक छोटे से छोटा नंबर ऐसा निकाल रहे हैं जो इन तीनों से डिवाइड हो जाए। इन तीनों से डिवाइड होने का मतलब है कि इसका क्या निकाल लो, एलसीएम निकाल लो। ठीक, फिर जो एलसीएम आएगा उसको चेक करेंगे कि वो परफेक्ट Square है कि नहीं, अगर नहीं होगा तो बना लेंगे। ठीक, बस सिंपल सा प्रोसेस है। तो एलसीएम निकाल लीजिए इन तीनों नंबर का। अच्छा, जिसके कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है, शायद आप यूट्यूब पर डायरेक्ट ये क्वेश्चन देख रहे होगे, है ना, क्योंकि क्वेश्चन वाइज भी हम लोग यहाँ पे अपलोड करते हैं वीडियोस, तो आप इसके पहले वाला क्वेश्चन नंबर 9 देख लीजिए अगर कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है, और वैसे तो क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं। 18, 15 और 20 ये लीजिए। ओके, नाउ यहाँ से बच्चों एलसीएम निकालिए, 18, 15 और 20 का। 2 4 ज़ा 8 होता है, 15 आपका ऐसे ही रहेगा, 2 10 ज़ा 20 होता है, फिर 2 से जाएगा, 2 2 ज़ा 4 होता है, 15 आपका ऐसे ही रहेगा, 2 5 ज़ा 10 होता है, फिर बच्चों 2 से जाएगा, 2 1 ज़ा, और यहाँ 15 आपका ऐसे ही रहेगा, 5 आपका ऐसे ही रहेगा, अब 3 से डिविजिबल है, 1 ऐसे ही रहेगा, 3 5 ज़ा 15 होता है, 5 आपका ऐसे ही रहेगा। इसके बाद बच्चों 5 से 1 आपका ऐसे ही रहेगा, 5 1 ज़ा 5 होता है, 5 1 ज़ा 5 होता है, ये लीजिए। तो 2 इंटू टू, फिर 2 इंटू थ्री एंड 5। ओके, तो यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा 2 इंटू टू इंटू में 2 इंटू थ्री इंटू में 5, चेक कर लीजिए। ठीक है, 2 2 2 2 2 2 इंटू थ्री इंटू फाइव। ठीक, नाउ अब देखो बच्चों, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन 2 2 ज़ा 4 होता है इंटू में, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन 2 3 ज़ा कितना होता है आपका 6 होता है, और इंटू में ये वाला 5 बच गया, इसको हम यहीं पे कॉपी कर देंगे। नाउ स्टूडेंट्स ध्यान दें, 4 6 ज़ा कितना होता है आपका 24, और इंटू में क्या बच गया 5, 5 हम ऐसे ही कॉपी कर देंगे। अब सॉल्व करेंगे, 5 4 ज़ा होता है 20, 2 जाएगा, 5 टू ज़ा 10 प्लस 2 12, 120 आ गया। ठीक, तो कहने का मतलब है कि इन तीनों का एलसीएम कितना आ गया 120, यानी कि 120 जो है वो ऐसा छोटे से छोटा नंबर है जो कि, ध्यान से सुन लो, 120 ऐसे छोटे से छोटा नंबर है जो कि 8 से भी डिविजिबल है, ठीक, 15 से भी डिविजिबल है, आप डिवाइड करके देख सकते हो, ठीक, एंड ये आपका 20 से भी डिविजिबल है। अब सुनिए ध्यान से, अब हम चेक करेंगे क्या ये परफेक्ट Square नंबर है, जवाब है नहीं है। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हो 120 के प्राइम फैक्टर्स क्या है, 2 into two, so two into two, आप इसके प्राइम फैक्टर करके भी देख लेना भाई, सीधी सी बात है, 120 का एलसीएम यहीं से तो आया था ना, ठीक है ना, तो यही सब तो क्या है इसके प्राइम फैक्टर है, ठीक। तो 120 is equals to two into two, two into two का पेयर बन गया। उसके बाद ध्यान से चेक करो बच्चों, यस टू इंटू टू का पेयर बन गया, लेकिन यहाँ पे देखिए परेशानी है, क्या परेशानी है, टू इंटू, ध्यान देना जरा, क्या है, two into three into five. अब ध्यान दो बच्चों, ठीक है, ऐसा हमने यहाँ पे लिख लिया है, रुक जाओ इसको ऐसे लिख लेते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं, <clears throat> अलग कलर से कर देता हूँ, है ना। चलो इसको मैं ग्रीन कलर से दिखा देता हूँ। क्या 120 के जो प्राइम फैक्टर हैं बच्चों कितने आ रहे हैं, टू इंटू टू, ठीक, इंटू में two into three into five, ये लीजिए। अब ध्यान दो बच्चों, ओनली टू इंटू टू का पेयर बना हुआ है बस यहाँ पर, ये वाला टू पेयर नहीं बना रहा है, थ्री भी पेयर नहीं बना रहा है, फाइव भी पेयर नहीं बना रहा है, तो नहीं बना रहा है तो हमें बनवाना पड़ेगा, तभी तो ये जो नंबर है आपका 120 ये परफेक्ट Square नंबर बनेगा, ठीक। अब पेयर कैसे बनाते हैं, ध्यान से चेक करो। सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक। सो 120 इज इक्वल्स टू, ध्यान देना ये टू इंटू टू का तो पेयर बन चुका, इसको आप छोड़ दो, फिर इंटू में टू है, अब थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ रहा हूँ, क्यों छोड़ रहा हूँ पता चलेगा, इंटू में थ्री है और इंटू में क्या है फाइव है। अब सुनो बच्चों, जिसके पेयर नहीं बनते हैं, क्या पढ़ाया था मैंने, जिसके पेयर नहीं बनते उन्हीं नंबर से हम बोथ साइड मल्टीप्लाई करते हैं। मतलब समझो इस नंबर का पेयर नहीं बन रहा था टू का, तो एक टू से इधर मल्टीप्लाई करोगे राइट हैंड साइड, और एक टू से इधर करोगे लेफ्ट हैंड साइड, ठीक, तो इसका पेयर बन जाएगा। जिस नंबर से right hand side equal to के राइट हैंड साइड मल्टीप्लाई करोगे उसी से लेफ्ट हैंड साइड मल्टीप्लाई करोगे, ठीक। अब सुनो, थ्री का पेयर नहीं बन रहा है तो एक थ्री से राइट हैंड साइड मल्टीप्लाई करेंगे तो तुरंत एक थ्री से लेफ्ट हैंड साइड करेंगे, ठीक। उसके बाद फाइव का पेयर नहीं बन रहा है तो एक फाइव से राइट हैंड साइड करेंगे तो तुरंत ही एक फाइव से हम लेफ्ट हैंड साइड भी मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक। तो चलो लेफ्ट हैंड साइड भी हम मल्टीप्लाई करके आपको दिखा देता हूँ, ओके। ये देखिए चेक कर लीजिए बच्चों, इस इक्वेशन में टू थ्री फाइव से मल्टीप्लाई किया तो लेफ्ट हैंड साइड भी टू थ्री फाइव से मल्टीप्लाई किया, ठीक है ना। अब फाइव और फाइव का भी पेयर यहाँ पे बन जाएगा। इससे क्या फायदा होता है, इससे ये फायदा होता है कि ये जो भी आंसर आएगा यहाँ पर ये परफेक्ट Square नंबर होगा, ठीक। चलो मल्टीप्लाई करके हम आंसर लिखते हैं बच्चों अपना। तो देखिए 120 तो चलो अभी ऐसा ही है, और इंटू में टू थ्री जा सिक्स फाइव जा थर्टी आ जाएगा यहाँ, ठीक है। इज इक्वल्स टू में ध्यान से चेक करो बच्चों, टू और टू का पेयर बन चुका है, ये वाले टू और टू का पेयर बन चुका है, ठीक, और ये वाले थ्री और थ्री का पेयर बन चुका है, ठीक, और ये वाले फाइव और फाइव का भी पेयर बन चुका है। कहने का ये मतलब है कि यहाँ पे जो भी नंबर आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स और ये वाला जीरो, ये वाला, यानी कि double zero is equals to, बच्चों ध्यान से चेक करो, इसके जो प्राइम फैक्टर है वो पेयर में आ रहे हैं, है ना, टू इंटू टू का पेयर, ठीक, फिर टू इंटू टू का फिर से पेयर, ठीक, फिर थ्री इंटू थ्री का फिर से पेयर, और फिर फाइव इंटू फाइव का फिर से पेयर। कहने का ये मतलब है कि बच्चों ये जो नंबर है, ये जो नंबर है, ठीक, ये नंबर क्या है आपका, परफेक्ट Square नंबर है। ये देखिए ये जो नंबर आ गया, ये क्या आ गया, परफेक्ट Square नंबर है। सुन लो फिर से ध्यान से, हमने क्या किया, हमने एट, फिफ्टीन और ट्वेंटी से डिवाइड होने वाला छोटे से छोटा नंबर निकाला वन ट्वेंटी, ठीक। लेकिन उसने ये बोला था कि एट, फिफ्टीन और ट्वेंटी से डिवाइड होने वाला छोटे से छोटा नंबर तो होना चाहिए, लेकिन परफेक्ट Square होना चाहिए। तो ये वन ट्वेंटी परफेक्ट Square था नहीं, तो हमने क्या किया, वन ट्वेंटी को परफेक्ट Square बनाया, तो आंसर कितना आ रहा है थर्टी सिक्स हंड्रेड, यानी कि वो छोटे से छोटा नंबर थर्टी सिक्स हंड्रेड है जो कि परफेक्ट Square तो है ही, साथ में एट, फिफ्टीन और ट्वेंटी से डिविजिबल भी। आप चेक कर सकते हो, जब आपके पास टाइम हो तो चेक कर लेना। थर्टी सिक्स हंड्रेड जो है वो एट, फिफ्टीन और ट्वेंटी से क्या है, डिविजिबल है। ओके स्टूडेंट्स, सो यहां पर हम आंसर लिखेंगे क्या, फाइंड की जगह हम लिख देंगे थर्टी सिक्स हंड्रेड, ये आंसर है पूरा, ऐसे लिखोगे एग्जाम में, thirty six hundred is the smallest square number that is divisible by each of the number eighteen, fifteen and twenty. Okay students, video pause करके नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। अब मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं, सिर्फ मैं आपको दिखाना चाहता हूं क्या, कि ये जो आपने आंसर निकाला है थर्टी सिक्स हंड्रेड, इसका Square रूट एक नेचुरल नंबर आएगा या होल नंबर आएगा। कहने का ये मतलब है कि ये क्या है, एक परफेक्ट Square नंबर है। ओके स्टूडेंट्स, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपको करके नहीं दिखाना है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि थर्टी सिक्स हंड्रेड एक परफेक्ट Square नंबर है। कैसे सर, जैसे ही Square रूट लगाओगे टू इंटू टू पेयर में आ रहा है, एक बार लिखोगे, ठीक, टू इंटू टू पेयर में आ रहा है, एक बार लिखोगे, ठीक, थ्री इंटू थ्री पेयर में आ रहा है, एक बार लिखोगे, into five into five pair में आ रहा है, एक बार लिखोगे। अब आप देख लो आंसर कितना आ रहा है, टू टू फोर थ्री ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, ये लीजिए। कहने का मतलब है कि थर्टी सिक्स हंड्रेड का जो Square रूट होता है वो सिक्सटी होता है, यानी कि सिक्सटी का जो Square होता है वही थर्टी सिक्स हंड्रेड होता है, यानी कि थर्टी सिक्स हंड्रेड एक परफेक्ट Square नंबर है, hence proved. Okay, so question number ten बच्चों आप लोग कर लीजिए, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है section five point six point five point four, page number one hundred three, finding square root by division method, इसका वीडियो एंड स्क्रीन पे आ रहा होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट।